वाई तेरुनल्ले नारायन अईयर शेशन शोट में टीन शेशन भारत के दसवे मुख्य चुनाव आयुक्त एक एसा एडिनिस्ट्रेटर जो नेताओं से ज्यादा फेमस हुआ शेशन 1990 से 1996 तक चुनाव आयुक्त रहे इस दौर में शेशन के कई कारणामे अब किसों के शकल में याद के जाते हैं बसलन शेशन जो कहा करते थे कि मनाश्ते में निताओं को खाता हूँ शेशन जिनके बारे में लालू पसाद यादव ने कहा था कि शेशनवा को भैसिया पे चड़ा कर गंगा जी में एला देंगे शेशन जिनके बारे में कहा जाता था कि नेता या तो भगवान से ड़ते हैं या फिर शेशन से अलाकि शेशन का करियर सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं था इसके पहले भी शेशन का एक परिचय था एक लंबा करियर था जिसके बारे में लोग कुछ कम जातें नमस्कार बनाना मेरे खिल और आप देख रहे हैं भारत के एतियास से किस सो कहानी सो जुड़ा हमारा रोजाना का कारेकरम तारीख शेशन की पैदाईश साल 1932 में हुई थी बारवी की पढ़ाई उन्होंने गवर्मन्ट विक्टोरिया कॉलेज पलककर से की एक दिल्चस्ट रिविया ये भी है कि मेट्रोमैन ई श्रीधरन भी इस दौरान इसी स्कूल में पढ़ रहे थे अधर में जुड़ गई यानि की आई एस बन गए उन्हें सुबासट में पहली बड़ी जिम्मेदारी मिली उन्हें बदरास ट्रांस्पूर्ट डिपार्ट्मेंट का डिरेक्टर नियूक किया गया इसी नियूकती से जुड़ा है पहला किस्सा हमारा आज का ट्रांस्पूर्ट डिपार्ट्मेंट में पहली बार शेशन को बड़ी जिम्मेदारी मिली थी और आते हैं उन्होंने अपने तेवर दिखाने शुरू कर दिये थे सकता आदमी थे ही ट्राफिक के नियमों को लेकर शेशन काफी स्ट्रिक्ट थे दुने ऐसी दिगे डिपार्ट्मेंट के डिरेक्टर खुद सड़कों पर बस ड्राइवर्स को हड़काते वे देखा जाता था तब शेशन खुद बरक्शॉप में रहकर सारा काम देखते थे एक रोस की बात है एक बस ड्राइवर्स ने शेशन से कहा कि ना आप बस के इंजन को समझते हैं नहीं बस चलाना ही जानते हैं आप किस हैसित से हमारी समस्या यह समझ सकते हैं ऐसा दावा करते हैं आप शेशन ने इसे एक चैलेंज की तरह लेते हुए बस चलाना सीखा बलकि घंटो वरक्शॉप में गुजारे भी वो कहते थे मैं इंजन खोल सकता हूँ उसे दोबारा लगा सकता हूँ और बस चला कर भी दिखा सकता हूँ एक रोज उन्होंने बीच रास्ते एक बस को रोका, ड्रवर को उतारा और फिर खुद 80 किलोमेटर तक बस चला कर यात्रियों को उनकी मंजिल तक पहुँचाया यहाँ से शुरू होकर शेशन की गाड़ी पहुची हावर्ट, वहाँ उन्होंने पब्लिक अड्मिनिस्ट्रेशन में मास्टर्स की डिग्री ली, यही पर उनकी दोस्ती सुब्रमन्यम स्वामी से हुई यह दोस्ती आगे जाकर भारत की इतिहास में एक महत्वपून अध्याय रचने बाली थी, लेकिन वो अभी कुछ आगे की बात थी 1979 में भारत लोटने के बाद शेशन को अटाउमिक अनर्जी कमिशन का सचिव नियोक कर दिया गया और 1972 में वो Department of Space में बन गए Joint Secretary इस कारेकाल से जुड़ा एक और किस्सा है इंद्रा गांदी के मीडिया एडवाजर रहे है HY शार्दा प्रसाद के बेटे RV शार्दा प्रसाद बताते हैं ये किस्सा वो लिखते हैं कि जब भी उनके घर में शेशन का फून आता था एक आवाज गूंच्टी थी हलो मैं स्पेस से शेशन बोल रहा हूँ दरसल उसी दोर में एक और शेशन N के शेशन इंद्रा गांदी के सचिव होते थे कन्फ्यूजन नहीं हो इसलिए शेशन कहते थे मैं स्पेस से शेशन बोल रहा हूँ शेशन फ्रम स्पेस 1985 की बात थे राजिव गांदी की सरकार में उन्हें पर्यावरण और बनमंत्रा ले मैं सचिव कपद मिला उनके कारेकाल में पर्यावरण और बनों को लेकर कई सख्त कानून लागू किये गए इस दोरान उन्हें नर्मदा और टेरी बान परियोजना के पर्यावरण परहानी कारत प्रभावों को लेकर भारी विरोध भी किया जंगली जानवरों के शिकार को लेकर भी वो काफी सक्त थे आर्व इशार्दा प्रसाद बताते हैं कि इस दौरान एक बार शेशन अपने ओफिस में बैठे थे तब यह उन्हें टीवी पर एक खबर दिखाई दी वहां लिखा था टू टाइगर्स किल्ड फिर क्या था शेशन ने पूरा ओफिसिर पर उठा लिया तमाम अधिकारियों को तलब किया गया दो बाग मारे गए कैसे मारे गए क्यों मारे गए शेशन कोई बहाना सुनने को तयार नहीं थे उन्होंने तुरंत इंक्वाइरी बिठा दी लेकिन inquiry होती कैसे खबर असल में बागों की थी ही नहीं बाग लिट्टे के तमिल टाइगर्स की हो रही थी लेकिन शेशन का खौफ ऐसा था कि किसी की भी हिम्मत उन्हें की बताने की हुई नहीं कि सरी दूसरा टाइगर था 1989 में राजीव गांदी सब्ता से बाहर होते हैं और वीपी सिंग की सब्ता में एंट्री होती है शेशन को कैबिनेट सेक्रेटरी का पद मिलता है बढ़ते जा रहे हैं उपर इसी बीच कश्मीर में अलगावादियों ने ग्रह मंतरी मुफ्ती मुहमद सईथ की बेटी पांच आतंगबादियों को रिहा करने की मांग कर दी थी मुख्यमंतरी फारुक अब्दूल्ला आतंगबादियों को रिहा करने के पक्ष में नहीं थे क्योंकि इससे खराब नजीर बन सकती थी दिली में इस मामले में लगाता और हाई लेबल मीटिंग चल रही थी आखिर में तय हुआ कि रुबिया की बदले आतंगबादियों को छोड़ा जाएगा मुसर रजा बताते हैं कि आतंगबादियों के रिहा होते ही उनके पास शेशन का कौल आया और उन्होंने रजा को बढ़ाई भी दी रजा बताते हैं कि दो साल बाद उनके शेशन से दिली एरपोर्ट की वियाईप लाउन्ज में मुलाकात हुई तब तक शेशन मुख्य चुनाव आयूब बन गए थे रजा ने शेशन से पूछा कि मुझे हरानी है कि 13 दिसंबर के सुबह जब आपने मुझे आतंग बाजियों की रिहाई का आल्टिमेटम दिया आपके रुक में बदलाव के कारण क्या थे शेशन ने तब जबाब दिया कि खेल जैसा तुम समझ रहे हो उससे कहीं बड़ा था निशाना कहीं और ही लगना था 1990 में ही शेशन देश के दस्वे मुख्य चुनाव आयूख नियुक्त हुए शेशन के नियुक्ती में चंदर शेकर सरकार में कानून और बानिज जमंत्री रहे सुब्रमन्यम स्वामी का बड़ा हाथ था टी-एन शेशन की जीवनी शेशन एन इंटिमेट स्टोरी में इस बाबत एक किस्सा दर्ज है और किस्सा कुछ ऐसा है कि जिस रो सुब्रमन्यम स्वामी शेशन के पास मुख्य चुनाव आयूख का प्रस्ताव लाए शेशन राजीव गांधी से मुलाकात करने गए राजीव ना अपनी सहमती तो दे दी लेकिन जाते वे कहा कि वो दाड़ी वाला शक्स उस दिन को कोसेगा जिस दिन उसने तुम्हे मुख्य चुनाव आयूख बनाने का फैसला किया था दाड़ी वाले से यहां राजीव का इशारा था चंदर शेखर से चुनाव आयूख बनते ही शेशन के पास व्यदानिक शक्तियां आ गई जो की सम्विदान से मिलती थी अब उन्हें मंत्राले या सरकार से डरने की कोई जरूरत नहीं थी शेशन एलान किया कि मिनाश्ते में नेताओं को खाता हूँ 1990 में लोकसभा चुनाओं और उसके बाद वे तमाम इदान सभा चुनाओं में शेशन का असर दिखा जमीन पर भी दिखा जहां गड़बड़ी की शेकायत होती वो तुरंट चुनाओ रोपकर नए सिरे से चुनाओं की घोशना कर देते ताकत थी समिदान से मिली हुई अभी भी है फर्जी वोटों पर लगाम लगाने के लिए उन्होंने सरकार के पास प्रस्ताओं भेज दिया कि वोटर आइडी पर मदद आताओं की तस्वीर लगाई जाए सरकार ने इंकार किया ये कहते वे कि इसमें तो बहुत खर्च होगा लेकिन शेशन मानने बहले आदमी थे नहीं उन्होंने कहा कि जब तक तस्वीर नहीं लगेगी एक भी चुनाओ नहीं होगा इसके बाद 1993 में फोटो वाले वोटर आइडी की शुरुआत हुई आर्ब शार्दा प्रसाल लिखते हैं कि नेता शेशन से इतना खार खाय रहते कि उनका नाम अलसेशियन याने के कुटों की एक नसल के नाम पर रख दिया गया 1995 में जब शेशन ने बिहार में कई सीटों पर चुनाओ खारिच कर दिया तो लालू कुसे अज़्यादा उनसे गुस्सा हो गए लालू ने नारा दिया शेशन वर्सिस द नेशन शेशन पर नकेज डालने की कई कोशिशियों है और कई लोगों ने की उनके खिलाब सदर में महावयोग चलाने की सिफारिश हो गई लेकिन प्रधानमंत्री नरसिमा राव ने ऐसा होने नहीं दिया राव को लगता था कि ऐसा करने से जनता में सरकार की छवी खराब हो जाएगी लेकिन फिर भी उन्होंने एक दूसरा रास्ता निकाला ही सभिदान के दहर चुनाव आयुक सरकार के अधिकार में नहीं थे लेकिन कोई कानून नहीं था कि सिर्फ एक ही चुनाव आयुक थो तब राओन ने MS गिल और GVG कृष्ण मूर्ती को अतिरिक्त चुनाव आयुक बनाया शेशन की ताकत एक तिहाई हुई इससे शेशन सुप्रीम कोर्ट गए लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने सरकार के फैसले को वैद मान लिया आप भी शादा प्रसाद एक और किस्से का जिक्र करते हुए लिखते हैं कि एक बार जैल एलिता की पार्टी AIA DM के के कुछ कार्य करता हुने शेशन से मार पीट कर ली शेशन आश्यर जने कुरूप से शांत रहे एक पत्रकार ने पूछा कि क्या आपने इसके लिए कोई जवाबी कदब नहीं उठा है क्योंकि आप TN यानि तमिल नाडू शेशन है इस मामले में पत्रकारों ने भी उनके घर पर फोन किये शेशन फोन उठा कर कहते मिस्टर शेशन उपलब्द नहीं है कोई कहता कि सर आप खुदी फोन पर हैं तो शेशन जवाब देते मैं यह नहीं कह रहा कि शेशन घर पर उपलब्द नहीं है मैं यह कह रहा हूँ कि शेशन आपको जानकारी देने के लिए उपलब्द नहीं है एक बाद टाइमस अफ इंडिया के पूर बेडिटर देले पटगाओकर ने उन्हें देर रात फोन कर दिया ताकि शेशन का वो बयान ले ले किसी तरह शेशन ने फोन उठाय और वापस पटक दिया इसके बाद शेशन पूरी रात पटगाओकर को फोन करते रहे और जैसे ही पटगाओकर फोन उठाते शेशन फोन को पटक देते शेशन ने अगले दिन कहा कि जब तक पटगाओकर मुझसे माफी नहीं मांगेंगे मैं हर रात कॉल करूँगा शेशन समय की पाबंदी और सफाई को लेकर भी बहुत मशूर थे मीटिंग में कोई एक मिनिट लेट आये तो वो से तुरंद बाहर का रास्ता दिखा देते सफाई की मामले में उनका कहना था मेरे मंतराले में टॉलेट भी इतने साफ है कि आप उसमें खाना खा सकते है शेशन को मुख्य चुनाव आयुक्त रहते वे उनके द्वरा लाए गए सुधारों के लिए याद रखा जाता है हलांकि शेशन के नाम कुछ विवाद भी जुड़े शेशन कांची के शंकराचारे चंदरशेकर सरस्वती के बड़े भक्त होते थे 1994 में चंदरशेकर सरस्वती के मृत्ति हुई शेशन रातो रात एक प्राइवेट प्लेन लेकर कांची पहुचे ये विमान रिलाइंस के संस्थापक धीरुभाई अंबानी का था जब एक खबर बाहर आगी तो शेशन पर खूब उंगलिया उटी शेशन ने तुरंत एक प्रेस कॉंफरेंस बुलाई तब और धीरुभाई अंबानी के नाम एक चेक दिखा दिया शेशन का राशिफल और हस्तरे काओं पर भी भरोसा था एक बार उन्होंने घोशना की थी कि उनकी कुंडली में देश का राश्रपती बनना लिखा है शेशन ने यहां तक कहा कि वो राश्रपती या संयुक्त राश्र के सेक्रेटरी जनरल बनने बाले हैं इसलिए प्रधान मंतरी को उनसे पंगा नहीं लेना चाहिए मुक्य जुनायोग के रूप में 1996 में शेशन का कारेकाल खत्म हुआ 1997 में उन्होंने स्वतंतर उमीदबार के रूप में राश्रपती के लिए आवेदन भी भरा लेकिन उन्हें सिर्फ 5 फीसदी वोट मिले 1999 में उन्होंने कॉंग्रेस के टिकट पर गान्धी नगर से लालकुष्णा अडवानी के खिलाफ चुनाव लड़ा लेकिन यहां भी निराशा ही हाप लगी अपने आकरी दिन शेशन ने एक ओल्ड एज होम में गुजारे उनके बच्चे नहीं थे जायदात के नाम पर किताबों का एक बड़ा संग्रा था डिमेंशिया के चलते आकरी दिनों में वे इन्हें भी नहीं पढ़ पा रहे थे जितने पैसे कमाए अधिकतर चैरिटी में ही दी साल 2019 में चन्ने के अपने घर में उनकी मृत्य हुई शेशन के काल को भारत में चुनाव आयोक का स्वरनिम काल कहा जाता है डवंबर 2022 में लोगों को एक और बाशेशन के हैसियत का अंदाजा लगा जब सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव आयोक के नियुक्ति पर टिपपनी करते वे कहा था जमीनी सिती खतरनाक है अब तक कई CEC रहें मगर TN शेशन जैसा कभी कभार ही होता है हम नहीं चाहते कि कोई उन्हें ध्वस्त करे तीन लोगों CEC और दो चुनाव आयोक्तों के नाजुक कंधों पर बड़ी शक्ति नहीं थे हमें CEC के पद के लिए सबसे अच्छा विक्ति खोचना होगा इसी के साथ आज का तारीक अपिसोड यहीं पर समाथ होता है जिसे ही लिखा था हमारे साथी कमल ने और इसे रिकॉर्ड किया था कैमरे पर आपके दोस्त और हमारे भी दोस्त जते ने देखते रहिए दिला लंटाओ